स्वागत आप सबका आईपीएल के मैच नंबर 50 के अंदर। मुकाबला सनराइजर्स हैदराबाद बनाम राजस्थान रॉयल्स के बीच में, जो खेला जाएगा rajiv gandhi international stadium hyderabad के ऊपर। मैच टाइमिंग है शाम के साढ़े सात बजे। ये एपिक बैटल होगी। जब भी दोनों टीम्स फील्ड के ऊपर खेलती है हमेशा संजू सैमसन चमकते हैं। और रिसेंटली इनका आपने देखा होगा कल के दिन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के स्क्वाड के अंदर नाम आ जाता है और बहुत खुशी हुई क्योंकि इन्होंने बहुत अच्छा अपना ये आईपीएल के अंदर रन्स वाला फॉर्म बरकरार रखा। इवन बहुत अच्छी कप्तानी करते हैं, स्पिन को बहुत अच्छा खेलते हैं, तो बहुत बड़ा पॉजिटिव है इनके लिए भी। और ये दोनों टीम जब फील्ड में खेली है ना, नौ नौ मैचेस जीती है। यह दर्शाता है दिस, बोथ द टीम्स बहुत अच्छा फाइटिंग कैरेक्टर दिखाती है जब आमना सामना करती है। पॉइंट का रुख करते हैं सबसे पहले तो आप देखो राजस्थान रॉयल्स, भाई ये रजवाड़ों की टीम है, ये शान वाली टीम है, महाराजा वाली टीम है, पॉइंट टेबल पे पहले स्थान के ऊपर है। और सोशल डिस्टेंसिंग देखो आप, सोलह पॉइंट्स हैं इनके और जो सेकंड पे उसके बारह पॉइंट्स है। नौ मैचेस खेली है, एकमात्र मैच हारी थी जो भी लास्ट ओवर तक चला गया था, वो भी डिजर्व करते थे जीतना। सच बताऊं तो मैं गुजरात टाइटंस के अगेंस्ट जयपुर पे, और आठ मैचेस जीते हैं। वही हम देखते हैं सनराइजर्स रेडार से बाहर है क्योंकि टॉप चार टीम क्वालिफाई करती हैं। अब इनके लिए जो सफर है वो थोड़ा सा मुश्किल हो गया क्योंकि पिछले दो मैचेस से हार के आ रही है बैक टू बैक। ये थोड़ा सा इनका फॉर्म डाउन गया हल्का सा। नौ मैच खेली है, पांच जीती है, चार हारी है और ये रेस के अंदर बरकरार फॉर द प्लेऑफ्स। जो कारवां हैदराबाद के ऊपर पहुंचा है जहां पर हल्की सी बॉल स्पिन होती है। लास्ट टाइम आरसीबी खेली थी, करण शर्मा का स्पेल बहुत अच्छा रहा था। और बहुत सी चीजें यहाँ पे डिस्कस करने लायक जो हम डिस्कस करेंगे पिच के बारे में। फिर हम आते हैं tactical data, team power play में कैसा खेलती, क्या स्ट्रेटेजी होती है टीम्स की, फिर हर एक प्लेयर के स्टैट्स, बहुत सी चीजें हैं, देखना मजा आएगा आपको। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, क्या फायदा है। लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आती है मैं टेलीग्राम पे दे देता हूँ। टेलीग्राम का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। pitch report देखते हैं तो rajiv gandhi international stadium hyderabad के ऊपर मैच पच्चीस अप्रैल को यहाँ पे मैच हुआ SRH vs RCB का, जिसके अंदर दो सौ छह रन बनाए थे आरसीबी ने। हैदराबाद चेस करने आती है और एक सौ इकहत्तर रन पे रुक गई। मेरे पास एक फोटो आई थी जो हैदराबाद की टीम है ना, वाइल चेसिंग इनके क्या हाल होते हैं, तो आप ये देखो वाइल चेसिंग इनका हाथ ऐसा दिखता है और बैटिंग फर्स्ट में इनका हाथ ऐसा दिखता है। तो ये थोड़ा सा सीन है इनका। आ, देखते हैं इस गेम में किस तरह से खेलती है टीम। इससे पहले एक सौ पैंसठ बना पांच विकेट के नुकसान पे। चेसिंग टीम इसको 18.1 ओवर्स के अंदर चेस कर जाती है। दो सौ सतहत्तर बना, ये बनाया था एमआई की टीम, I mean SRH की टीम ने अगेंस्ट एमआई, एमआई ने 246 बनाया था। तो सोने पे रन बनता है, बहुत अच्छा ट्रैक होता है। अभी तक तीन मैचेस में इस आईपीएल के अंदर दो मैचेस चेस करते हुए जीते गए, एक मैच बैटिंग फर्स्ट कर I mean chase करते हुए एक मैच जीता गया, बैटिंग फर्स्ट करते हुए दो मैचेस जीते गए। हैदराबाद को होम ग्राउंड है, चौवन में से तैंतीस मैचेस जीती है। राजस्थान रॉयल्स यहाँ पे सात में से तीन मैचेस के अंदर जीत दर्ज कर चुकी है। प्रति ओवर दस के आसपास रन बनते हैं। और जो लास्ट मैच था आरसीबी हैद और हैदराबाद का आठ विकेट पेसर का, छह विकेट स्पिनर्स के नाम थे। जो इस आईपीएल में तीन मैच में पेसर्स ने निकाला है बीस विकेट्स, स्पिनर्स के नाम बारह विकेट रहे। इनिंग्स वाइज देखते हैं, पहली बारी में पेसर्स का बारह, दूसरी पारी के अंदर आठ, राइट आर्म पेसर दस, लेफ्ट आर्म पेसर दस। स्पिनर्स के पहली पारी में तीन, बट सेकंड इनिंग्स में स्पिनर्स का बोलबाला रहा है, नौ विकेट्स है, जिसमें से ऑफ स्पिनर्स को चार, लेग स्पिनर्स को चार और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स को चार विकेट मिले हैं। पिच की फोटो देखनी है आपने, तो ये S R H versus R C B वाली पिच हल्की सी स्लगिश पिच थी, यूज पिच थी ये। ये जो मैच नंबर इकतालीस हुआ था आरसीबी के खिलाफ, ये वही पिच है जहां पर एमआई खेली थी और एमआई ने यहाँ पे दो सौ सतहत्तर दे दिया था हैदराबाद को और उसको मुंबई ढाई सौ के आसपास बना पाती है चेस करते हुए। Seventy six, sixty three, sixty six square. और ये S R H C S K वाली पिच है जिसमें डायमेंशंस थे सिक्सटी नाइन, सिक्सटी थ्री, सामने सेवेंटी सिक्स। और ये मैच नंबर आठ S R H versus M I का, जिसमें हमने देखा सिक्सटी थ्री, सिक्सटी सिक्स वाली बाउंड्री। और जो हैदराबाद है उसके ऊपर आपको वन पॉइंट एट डिग्री के आसपास स्पिन देखने को मिलता है। स्टेडियम का व्यू है, बहुत ही प्यारा स्टेडियम है। कैसे लगी आपको pitch report कमेंट करके बताइए। चैनल पे न्यूज़ सब्सक्राइब कर लो, घंटी बटन दबा दो। दोनों टीम्स ने आपस में अठारह खेले, नौ नौ दोनों टीम जीती है। इस वेन्यू के ऊपर चार बार आमना सामना किया, जिसके अंदर जो सनराइजर्स है तीन बार जीती है, राजस्थान एक बार जीती है। ट्रेविस हेड ओपन करेगा अभिषेक के साथ, एडन मार्करम आते हैं वन डाउन, फिर आपको Nitish Kumar Reddy, Heinrich Klaasen, Abdul Samad, Shahbaz Ahmed, Patrick Cummins, Bhuvneshwar Kumar, Jaydev Unadkat, T Natarajan. Impact player होंगे यहाँ पे मोस्टली अनमोल प्रेसिंग हो सकते हैं, मयंक मार्कंडे हो सकते हैं, depending on the conditions. Rajasthan Royal Jos Buttler Jaiswal open करेंगे, Sanju Samson, Riyan Parag, Dhruv Jurel, Shimron Hetmyer, Anna, Trent Boult, Sandeep Sharma, Yuzvendra Chahal का तीन सौ आठ टी ट्वेंटी मैच माइलस्टोन है। आवेश खान भी आपको दिख जाएंगे, जिसमें से राजस्थान की तरफ से तीन प्लेयर्स वर्ल्ड कप के स्क्वाड में सिलेक्ट हुए हैं, जायसवाल, संजू एंड चहल। आवेश रिजर्व के अंदर है। इंपैक्ट प्लेयर इनका कुलदीप सेन हो सकता है या फिर नंद्रे बर्गर, रोवन पॉवल, तीनों में से कोई एक। टीम पावर प्ले में कैसा खेली है तो बात करते हैं पहले सनराइजर्स की। पावर प्ले के अंदर वन ऑफ the best team है, वन एटी नाइन का स्ट्राइक रेट है जो किसी टीम का नहीं है। इनका टेम्पलेट ही ऐसा कि पावर प्ले में आओ, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करो। फोर्टी फोर की एवरेज है, चौदह विकेट उन्होंने पावर प्ले में गवाया है नौ मैचेस में। वहीं राजस्थान रॉयल्स बारह विकेट गवा चुकी है पावर प्ले के अंदर, स्ट्राइक रेट थोड़ा सा कम है, एक सौ सैंतीस का, सैंतीस के एवरेज है। संभल के खेलते हैं, ऐसा नहीं कि विकेट ज़्यादा फेंके हुए उन्होंने, नथिंग। मिड फेस के अंदर राजस्थान रॉयल्स जैसी कोई टीम नहीं है भाई इस टूर्नामेंट के अंदर, मैं सही कह रहा हूँ। फोर्टी थ्री की एवरेज है जो किसी की भी नहीं है इस टूर्नामेंट के अंदर। वन फोर्टी थ्री का स्ट्राइक रेट है, सोलह विकेट गवाया मात्र नौ मैचेस में। वहीं हम हैदराबाद को देखते हैं भाई, चौबीस विकेट गवा दिया उन्होंने, ट्वेंटी नाइन की एवरेज है, वन फोर्टी फोर का स्ट्राइक रेट है। आ, दिक्कत तो आई है इनको हल्की सी मिडल फेस में, इनके हाथ से मैच दूर जाता है, कभी कभार देखा गया विकेट्स गिर जाते हैं अचानक से। डेथ ओवर की बात करते हैं तो राजस्थान रॉयल्स नौ मैचेस के अंदर ग्यारह विकेट इन्होंने डेथ ओवर्स के अंदर गवाया है। औसत भाई कमाल की है चालीस की, विकेट ज़्यादा नहीं गवाते। स्ट्राइक रेट इनका दो सौ का है, जो सेकंड बेस्ट आफ्टर के के आर डेथ ओवर्स में। वहीं सनराइजर्स को देखते हैं भाई, डेथ ओवर के अंदर बीस विकेट गवा दिया उन्होंने, बाईस की औसत, एक सौ अस्सी का स्ट्राइक रेट है। मतलब वो है कि गाड़ी पांचवें गियर में फिर चौथे गियर में आती है, फिर डेथ ओवर के अंदर तो सीधा तीसरे गियर में गाड़ी आ जाती है इनकी। अब थोड़ा time pass segment, SRH batting first, SRH batting second, birthday boy Rohit Sharma. मैं चला भाई केक काटने या खाने, तो ऐसी तैसी करा तेरी। ये सीन था इस बंदे का, क्योंकि इसके बर्थडे में अभी तक ऐसा हुआ है, एक रन पांच गेंद में, दो रन पांच गेंद में, तीन रन पांच गेंद में, और पिछले मैच में मैंने देखा चार रन बना पांच गेंदों के अंदर। ये मैंने अपना आ, ये जो स्टैट्स है आपको पिछले वीडियो में दिखाया था जब मुंबई का मैच था। विराट भैया ये लो अपना बैट रख लो, खिला ही नहीं रहे तो मैं इसका क्या करूँगा, जस्ट फॉर फन डिजर्व करता था बंदा, लेकिन टेम्पलेट में फिट नहीं बैठ पाया, रिजर्व के अंदर है ये, बहुत अच्छे क्रिकेटर हैं। अभी तो जस्ट करियर स्टार्ट हुआ है, बहुत कुछ इनको देखना है, आगे खेलने का मौका भी बहुत मिलने वाला है, कई प्लेयर्स रिटायर हो जाएंगे। ये सुपरस्टार। पावर प्ले फेस की बात करते हैं तो देखो आप, सनराइजर्स नौ मैचेस में चौदह विकेट निकाला, पावर प्ले में नाइन पॉइंट सेवन की इकोनॉमी है। वहीं राजस्थान रॉयल्स पावर प्ले के अंदर नौ मैच में सोलह विकेट निकाल चुकी है और सबसे बढ़िया इकोनॉमी राजस्थान की है पावर प्ले के अंदर, या आठ की मात्र। मिड फेस के अंदर मतलब क्या बैटल होगी ना यार, राजस्थान रॉयल्स सबसे कम रन देती है पावर प्ले में, सनराइजर्स हैदराबाद बैटिंग करते हुए सबसे ज़्यादा रन बनाती है, सबसे बेहतर स्ट्राइक रेट इनका पावर प्ले में। क्या बैटल है भाई साहब, ये मैच तो सीधा पावर प्ले में सेट हो जाएगा पूरा। अगर हैदराबाद पावर प्ले में रन नहीं बनाती तो सीधा टीम बैकफुट पे चली जाती है इनकी, कुछ मतलब ही नहीं। फिर मिड फेस के अंदर आप देखो क्या हुआ है बॉलिंग डिपार्टमेंट में, राजस्थान ने नौ मैच में बीस विकेट निकाला है, एट पॉइंट सेवन की इकोनॉमी है। वहीं जो सनराइजर्स है जिसने पच्चीस विकेट निकाले मिडल फेस में, बट इकोनॉमी भाई साहब बड़ी महंगी है नाइन पॉइंट फाइव की। और डेथ ओवर के अंदर राजस्थान ने नौ मैच में बाईस विकेट निकाला, इकोनॉमी सही है टेन पॉइंट टू की, जो सबसे best among all the teams. वहीं हम देखते हैं सनराइजर्स को तेरह की इकोनॉमी है, लगभग चौदह विकेट से निकाले हैं डेथ के अंदर, संकट है थोड़ा सा इनके लिए। चार मैचेस के अंदर एक सौ चौदह रन, बासठ बैटिंग फर्स्ट, तेईस पे तीस, इक्कीस एक। थोड़ा सा फॉर्म डिप हुआ है पिछले दो मैचेस से, तेरह और एक रन की पारी आई है। अभिषेक भाऊ पांच मैचेस में एटी फाइव रन है, बैटिंग सेकंड किया बार राजस्थान के खिलाफ, इक्कीस नाबाद नौ जीरो पचपन। चेस के ऊपर ही खेला है मोस्टली, वेन्यू के ऊपर ग्यारह मैच खेला है, एक सौ इकहत्तर रन है। इस सीजन में इस वेन्यू के ऊपर अच्छा खेला, जो तीन मैचेस है उसमें तिरसठ किया, सैंतीस और इकतीस किया इसने, तो सही खेला है यहाँ पर लड़का ये। अनमोलप्रीत सिंह दो मैचेस में अड़तीस, पाँच और तैंतीस चेस के ऊपर, वेन्यू के ऊपर छत्तीस किया बैटिंग फर्स्ट करते हुए। लास्ट गेम में मौका दिया था इसको पावर प्ले में, बट पहली बॉल पे शिकार बना। किसका बना ये आप मुझे बताना।
तुषार देशपांडे वेन्यू के ऊपर तीन मैच में एटी नाइन रन है, छब्बीस नाबाद, सत्तावन नाबाद, छह चेस के ऊपर। <clears throat> वेन्यू के ऊपर नौ मैच में दो सौ तेईस रन है, अट्ठाईस, अठारह, सत्रह, चेस के ऊपर सैंतीस नाबाद, बाईस, तीन, इकतालीस, पचास, सात। बहुत अच्छे क्रिकेटर, अभी तक फायर नहीं किया इस आईपीएल में एक मैच को छोड़ के जिसमें सीएसके के खिलाफ फिफ्टी आई थी। इनकी भी पोजीशन सीरियसली कहूँ मैं खतरे के अंदर एडन मार्करम की। अगर इस मैच में आउट हो जाते ना सस्ते में तो शायद ग्लेन फिलिप्स आ जाएगा, हाई चांसेस है। Nitish Kumar Reddy head to head नहीं खेला, वेन्यू के ऊपर दो मैच में सत्ताईस, चौदह नाबाद और तेरह चेस के ऊपर। हेनरिक क्लासेन दो मैचेस में बत्तीस सामने चैल होंगे भाई, ये बैटल है ना कमाल की होगी। एक्स प्लेयर है ये राजस्थान का। वेन्यू के ऊपर नौ मैच में साढ़े तीन सौ रन, बहुत पसंद करते हैं इस वेन्यू को। बस पिछले मैच में अगेंस्ट आरसीबी फ्लॉप हो गए, वरना ये जो प्लेयर है ना हेनरिक एट this venue कमाल का प्लेयर है। और अभी इनका वीडियो आया था एक मॉल के अंदर घूम रहे थे, क्लासेन क्लासेन आवाजें आ रही थी भाई साहब, पागल हो गए थे लोग, अलग ही सीन बन गया था पे क्लासेन का। अब्दुल समाद छह मैचेस में तिरसठ, वेन्यू के ऊपर आठ मैच में एक सौ नौ रन। शहबाज अहमद का आठ मैच में छिहत्तर रन, दो विकेटें हैं, पार्ट टाइम बॉलिंग, थोड़ी बहुत बैटिंग, बट इस गेम में शायद आपको विद द बॉल रोल इतना ना दिखे जिस तरह के राजस्थान के क्रिकेटर से विकेट नहीं फेंकते। पांच मैच में अट्ठावन रन, तीन विकेटें एट this venue. और फिर आते हैं पैट्रिक कमिंस, चार में छह विकेटें। हमको पुराने कमिंस दिखने लग गए हैं पिछले तीन मैचेस से, एक विकेट मिला है और पचास चालीस रन के स्पेल देखने को मिल रहे हैं। मतलब बहुत सी चीज़ें आईपीएल में ऐसी हुई हैं जो हम पहले देखा करते थे। रियान पराग फ्लॉप हो रहे हैं, ट्रेविस हेड से रन नहीं बन रहे, फिर मतलब बहुत सी चीज़ें यार, मैं क्या ही बताऊँ अब आपको। पृथ्वी शॉ से रन नहीं बन रहे, अब शुरुआत में जरूर रन बनाए, बट वो चीज़ें फ्लो में आ गई ऐसा लग रहा है आईपीएल के अंदर। जैसे मुस्ताफिजुर पचास रन का स्पेल खा रहा था सेकंड लास्ट गेम में मार्कस स्टोइनिस के सामने, तो पुरानी चीज़ें ताज़ा हो गई थी लास्ट कुछ दिनों के अंदर। जस्ट फॉर फन मस्ती सेगमेंट था ये, ऐसा कुछ नहीं है, प्लेयर तो अपना खुद करियर बना रहा है। सोलह मैच में पंद्रह विकेटें, बॉलिंग फर्स्ट नौ मैच में पाँच, बॉलिंग सेकंड सात मैच में दस विकेटें। वेन्यू के ऊपर फोर्टी एट में फोर्टी फाइव विकेट्स है। रिसेंट फॉर्म बहुत डिप हुआ है। उनादकट का पाँच में चार विकेटें, वेन्यू के ऊपर दस मैच में अठारह। अगर थोड़ी सी पिच ड्राई होती इनकी कटर्स यहाँ पे ग्रिप करेगी। नट्टू भाई का पाँच में चार विकेटें। वैसे राजस्थान डेथ में बहुत अच्छा बैटिंग करती है, मिड फेस में भी बहुत अच्छा बैटिंग करती है, तो विकेट शायद ज़्यादा ना लूज करें, ये मेरी एक्सपेक्टेशंस है। चलते हैं त्रिपाठी भाऊ, हेड टू हेड खेला, एक्स प्लेयर भी है राजस्थान का ये। और विजय व्यासकांत, मार्को सैन, ग्लेन फिलिप्स, वो मैच कौन भूल सकता है एसएमएस का। ग्लेन फिलिप्स ने जो कारनामा किया था, याद करिए मैं किसकी बात कर रहा हूँ, कौन सा मैच की बात कर रहा हूँ। भुवी का पहला, तीसरा, पांचवा, पंद्रहवा, नीतीश कुमार रेड्डी का दूसरा था, शहबाज का चौथा, आठवां, बारहवां, नट्टू का छठवां, ग्यारहवां, सत्रहवां, बीसवां, उनादकट का सातवां, दसवां, चौदहवां, उन्नीसवां, कमिंस का नौवां, तेरहवां, सोलहवां, अठारहवां ओवर था लास्ट गेम में। जायसवाल पांच मैच एक सौ सत्तावन रन, इस टीम के अगेंस्ट हर मैच में स्टार्ट लिया, बीस, छत्तीस, बारह, चौवन, पैंतीस, वेन्यू पे फिफ्टी फोर किया था। इस टूर्नामेंट में सिर्फ एक ही मैच में चला है, जो शायद इनका दूसरा मैच है जिस टूर्नामेंट के अंदर ये चल जाए।
बारह मैच तीन सौ अस्सी रन हेड के अंदर, एक शतक दो अर्धशतक है। बैटिंग फर्स्ट आठ मैच में दो सौ चौवालीस चेस करते हुए चार मैच में फोर्टी टू रन है। इसका रीज़न क्या हुआ करता था मैं सच्चाई बताऊं, पहले राशिद खान खेलते थे हैदराबाद में, और सेकंड इनिंग्स में तो बटलर चलता फिरता विकेट हो गया था राशिद खान के लिए, तो इस वजह से एवरेज कम है। बट जब से राशिद गए ये बहुत अच्छा खेल रहे हैं। वेन्यू पे पाँच मैच में एट्टी टू रन है, छः नाबाद ग्यारह छः पाँच छः और फिफ्टी फोर की पारी। वैसे नंबर थोड़े से अगेंस्ट रहे but I will back this guy, legend of the game. चौंतीस पैंतीस एक सौ सात नाबाद इसका फॉर्म रहा है। संजू सैमसन और जो ये हैदराबाद का इश्क है ये भाई सब सालों से चलता आ रहा है। चार अर्धशतक, एक शतक, इक्कीस मैच में आठ सौ रन, तेरह कैच, तीन स्टंपिंग। बैटिंग फर्स्ट में तो मत पूछो आप मेरे से, क्योंकि आठ मैच में पाँच सौ रन से बैटिंग फर्स्ट में। चेस के ऊपर इस बंदे ने पांच मैच ज्यादा खेला है, बैटिंग फर्स्ट में तो आठ मैच है, बट चेस के ऊपर पांच मैच ज्यादा, मतलब तेरह मैच खेला इसने चेस पे, और इसके सिर्फ तीन सौ रन है वहां। ये दर्शाता है Sanju Samson while batting first at this venue forty nine, एक सौ दो नाबाद पचपन, हर गेम में चला है, लास्ट टाइम भी चला था ये। और चेस पे पाँच चौंतीस नाबाद फोर्टी टू, मतलब क्या ही कहने भाई के, भाई बोली नहीं निकल रही मेरी, थोड़ा ज़्यादा हो गया वो, मेरे को पता है, मस्ती कर रहा था मैं। रियान पराग का सात मैच में नाइन्टी सिक्स रन है, वेन्यू पे सात रन है, बैटिंग फर्स्ट करते हुए ठीक ठाक ये भी क्रिकेटर, पिछले दो मैचेस से स्ट्रगल कर रहे हैं, रन्स नहीं आए, but can be the match winner. जिस तरह का यहाँ का विकेट होता है, बॉल ट्रेवल करती है यहाँ भी। ध्रुव जुरेल एक मैच में एटीट्यूड में कोई योगदान नहीं, वेन्यू के ऊपर नहीं खेला। लास्ट गेम में उनके पिताजी के सामने लखनऊ में बहुत अच्छी पारी खेली थी इन्होंने। अन्ना उन्नीस में बारह विकटें, आउट ऑफ फॉर्म, वेन्यू के ऊपर सात में छः विकटें, देखते हैं क्या कर पाते हैं। शिमरान का दस मैच में दो सौ पच्चीस रन है, hard hitter of the ball, venue के ऊपर तीन मैच में eighty seven, is a match winner जब बैटिंग आती है। रोहन पॉल का सिक्सटी सेवन था इस टीम के अगेंस्ट, वेन्यू के ऊपर एक रन गया चेस करते हुए। बोल्टी का दस मैच में तेरह विकटें हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्पेल डाल सकते हैं against Travis Head Abhishek Sharma. Venue के ऊपर चार में तीन विकटें हैं, इकोनॉमी थोड़ी एक्सपेंसिव रही है इस वेन्यू पे तो दो बार विकेटलेस। आवेश का छः मैच में आठ विकटें, बॉलिंग फर्स्ट दो मैच में एक, बॉलिंग सेकंड तीन मैचों में सात विकटें हैं, और वेन्यू के ऊपर दो मैच में एक विकेट है, साढ़े पंद्रह की इकोनॉमी वाइज बंदे की। संदीप का नौ में नौ विकटें, वेन्यू के ऊपर सोलह में पंद्रह विकटें, लेट्स सी क्या कर पाते हैं। चहल का बीस मैच में अट्ठाईस विकेट है, तीन सौ आठ T twenty match. Last time इस टीम के अगेंस्ट बहुत ही बढ़िया स्पेल आया था इसका, चार विकेट हॉल का, वेन्यू के ऊपर ग्यारह मैच में बारह विकेटें हैं। Can be the lethal pick, इस वेन्यू पे टर्न होती है बॉल, मैंने कई गेम्स में देखा है। करण शर्मा को लास्ट गेम में स्पिन मिला था यहाँ, वो यूज्ड पिच थी, अगर इस मैच में भी यूज्ड पिच होती तो शायद और टर्न देखने को मिल जाए।
केशव भाव खेल सकते हैं, ये भी बहुत अच्छे पिक रह सकते हैं, खेलते हैं तो। लेफ्ट आर्म और थोड़ा स्पिन, नई गेंद से तो खैर असंभव है बॉलिंग करना इनका अभिषेक के सामने और हेड। बोल्ट का पहला, तीसरा, ग्यारहवां, उन्नीसवां। इस गेम में मेरे को ये ऐसा लग रहा है कि शायद बोल्ट और संदीप पांच ओवर डाल जाए पावर प्ले के अंदर, तीन ओवर ट्रेंट बोल्ट, दो संदीप और एक आवेश। चौथा, आठवां, पंद्रहवां, अठारहवां संदीप का था, दूसरा, छठवां, सोलहवां, बीसवां। अश्विन का पांचवा, नौवां, तेरहवां, सत्रहवां। चहल का सातवां, दसवां, बारहवां, चौदहवां। आमतौर पर हमने ऐसा बहुत कम देखा है कि चहल चौदह ओवर में अपना स्पेल पूरा कर जाए। भाई सोलहवां, अठारहवां, सोलहवां तक तो जाता ही है चहल हमेशा, बट लास्ट गेम में थोड़ा ऐसा नहीं हुआ, अश्विन को सत्रहवां ओवर दे दिया गया था। अभिषेक अगेंस्ट ट्रेंट बोल्ट, अठारह गेंदों में ग्यारह रन है, स्ट्रगल आपको दिखेगा। चार इनिंग्स में एक बार आउट किया है। युजवेंद्र चहल परेशान कर सकते हैं। आवेश ने छह बॉल में दो रन देके दो इनिंग्स में एक बार आउट किया है। ट्रेविस हेड की बात करें अगेंस्ट बोल्ट, आठ इनिंग्स में तीन बार आउट किया, बासठ गेंदों के अंदर पिचहत्तर रन देके। एडन मार्करम वर्सेस युजी, उनचास गेंद इकतालीस रन, आठ इनिंग्स में दो बार आउट किया है। हेनरी क्लासेन वर्सेस चहल, दस इनिंग्स में चार बार आउट किया है, पिचहत्तर गेंदे में एक सौ सत्ताईस रन है। हल्का सा मिस टाइम हो गया तो विकेट जा सकता है। आवेश ने इनको नौ इनिंग्स में दो बार आउट किया है, फोर्टी सिक्स बॉल्स में फिफ्टी फोर रन देके। शहबाज वर्सेस बोल्ट, बारह गेंद चौदह रन, तीन में तीन बार आउट किया जब भी फेस किया है। अब्दुल समाद वर्सेस चहल, बहुत अच्छी बैटल होगी, ग्यारह गेंदों में छह रन दिया है, दो बार आउट कर रखा है चार इनिंग्स में। कमिंस वर्सेस बोल्ट यूजी, बहुत अच्छी बैटल। और ग्लेन फिलिप्स आते हैं तो उनको दिक्कत हो सकती है। अन्ना से दस बॉलों में दो बार आउट किया है इसको, चहल को तो अच्छा खेलता है वो। Tripathi versus Boult, Chahal, Agarwal versus, अब मयंक अग्रवाल वर्सेस चहल, दस इनिंग्स में सात बार आउट किया हुआ, अलग बैटल है। जॉस बटलर अगेंस्ट भुवी, अठारह इनिंग्स में छह बार आउट किया, एकमात्र थ्रेट इस गेम में कोई है वो भुवी है जॉस बटलर के लिए। नाइन्टी सेवन बॉल में एक सौ नौ रन है। जायसवाल अगेंस्ट मार्क ओनिसेन, दो इनिंग्स में दो बार आउट किया। लाजमी बात है, जो बॉलर्स की बॉल चढ़ती है ना उनको विकेट्स देते हैं जायसवाल। मार्कस स्टोइनिस को दिया है इसने, फिर हमने मोहसिन खान को देते हुए देखा है, मार्क ओनिसेन भी उसी कैटेगरी में आते हैं। बस वो छाती पे जो उनकी बॉल चढ़ती हुई आती है ना, ये ऐसे क्रैम्प करती हुई, उस पर बहुत ज़्यादा विकेट फेंकते हैं क्योंकि उस बॉल को नीचे नहीं रखते ये। रियान पराग अगेंस्ट नटराजन, पंद्रह गेंद छब्बीस रन, चार इनिंग्स में दो बार आउट किया है। हेटमायर का कोई नहीं है, ध्रुव जुरेल का कोई मैचअप नहीं है। लेफ्ट आर्म पेसर को टीम्स ने कैसा खेला है, दोनों टीम्स ने मतलब ठीक ही खेला है लेफ्ट आर्म पेसर को। भाई दो सौ का स्ट्राइक रेट है लेफ्ट आर्म पेसर के सामने हैदराबाद का इस सीजन में। फट रही है मेरी बोल्ट को लेने में, बट छोड़ भी नहीं सकते आप, ऐसा प्लेयर हो, क्यों नहीं छोड़ सकते बताना ज़रा, ये भी पॉइंट है।
Leg spin against Rajasthan, आठ मैच में सात विकेट दिया है, बत्तीस की औसत है। हैदराबाद की तो एक सौ चौहत्तर का स्ट्राइक है versus leg spin. Left arm orthodox spin versus Rajasthan बहुत अच्छा खेला है और हैदराबाद ने भी ठीक ही खेला है बहुत। Off spin I think Hyderabad को दिक्कत है, डेढ़ सौ का स्ट्राइक रेट है, इतना भी नहीं, पाँच मैच में पाँच विकेट जरूर दिया है। और तो और चाइना मैन तो दिखेगी नहीं आपको कहीं से भी। आईपीएल में माई मास्टर के ऊपर लीडर बोर्ड चलिए, आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लिंक मैंने नीचे दिया हुआ। कॉमन कैप्टन संजू जॉस बटलर अलग जाना तो हेनरिक क्लासेन है, युजवेंद्र चहल, जायसवाल, मार्करम को आप साथ में रोटेट कर सकते हैं। टीम्स की बात करें फटाफट अब तो थोड़ा सा नीचे मैं स्क्रॉल कर लेता हूँ, मेरे को पता है मैं आपका टाइम काट रहा हूँ स्क्रॉल करने में। घर में सब बढ़िया है ना, और क्या चल रहा है भाई, आजा आजा। तो ये देखो क्रिएट टीम की तरफ चलते हैं, फुल स्क्रीन कर लेते हैं इसको। कीपिंग सेक्शन में संजू सबसे पहला पिक, बटलर, हेनरिक क्लासेन तीनों को आप रख लीजिए। ट्रेविस हेड जिस मूड में खेल रहा बंदा, मतलब ड्रॉप करना ये हो गया कि लफड़े वाला काम। ऑलराउंडर में मैं ले लेता हूँ पराग को, आप बैक कर सकते हैं, बहुत अच्छे पिक हो सकते हैं, पिछले दो गेम में फ्लॉप होके आ रहे हैं। मार्करम भी बहुत अच्छा पिक है। चहल मेरे लिए मस्त है भाई, पचास सिलेक्शन परसेंटेज कैसा आ गया चहल का। बोल्ट को शायद मैं इस गेम में प्रीफर ना करूं, बट अच्छे पिक हो सकते हैं। बोल्ट वही बात है, या तो आप क्या करो ट्रेविस हेड को या अभिषेक में से किसी एक को निकाल के बोल्ट को लो, क्योंकि मेरे को ऐसा लग रहा है बोल्ट शायद दो से तीन ओवर डाल जाए इस गेम के अंदर। बहुत अच्छा बॉलर है, सीम इसका बहुत अच्छा कंट्रोल होता है। संदीप भाई अच्छे फॉर्म में। अब मेरे पास ऑप्शन आता है यहाँ से पराग को लेने का, पराग को लिया इसलिए जा सकता है, मिडल फेस के अंदर जो टीम है ना हैदराबाद की, रन्स लीक कर लेती है अच्छे खासे, डेथ ओवर में भी बहुत रन्स लीक करती है, तो इसलिए मैं इस मैच में इसको बैक करूँगा रियान पराग को। और ग्यारहवां प्लेयर आप संदीप बोल्ट भी ले सकते हो, कोई हर्ज नहीं है। नट्टू भी एक अच्छा पिक हो सकता है, बस ये है कि राजस्थान विकेट्स बहुत कम गंवाती है डेथ के अंदर और मिडल फेस के अंदर, तो आप इस गेम में ऐसा मत करना डेथ और बॉलर भर लो आप पूरे के पूरे फ्रॉम हैदराबाद। कमिंस आपके पास बोल्ट अच्छा ऑप्शन है, आवेश हार्ड लेंथ हिट कर लेता है, ये भी आपको वैल्यू देके जा सकता है। तो जो आपका दिल कह रहा है ना उसको बैक कर लो यार, सीरियसली कह रहा हूँ मैं, ज़्यादा मत सोचो, जो आपका दिल कह रहा है उसको बैक करो। कैप्टन कर दो यहाँ पर, मेरे हिसाब से संजू सैमसन से बेहतर ऑप्शन नहीं। और वाइस कैप्टन से मैं ट्रेविस हेड को जनता ने किया हुआ है पैंतीस परसेंट कैप्टन, सोलह परसेंट वाइस कैप्टन, तो मैं चले जाता हूँ बटलर के साथ जो थोड़ा सा रिस्की है। हेड भी बहुत अच्छा ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है। टीम बन गई, मिलता हूँ आपसे, जय हिंद, see you soon and all the best for this clash.